हेलो दोस्तों, easy to explore में आज आपका स्वागत है। आज हम आपको बताएंगे कि कैसे आप कोई भी फ़ोटो के बैकग्राउंड का जो भी ओपेक कलर है या फिर जो आपका सफ़ेद या कोई काला कलर हो, जिस कलर को आप ट्रांसपेरेंट में कन्वर्ट करना चाहते हो तो आप कर सकें। तो इसके लिए आपको ज़रूरी नहीं कोई सॉफ्टवेयर की ज़रूरत पड़े, हम आपको एक बहुत ही अच्छी वेबसाइट बताएंगे जिससे ये काम आप बहुत आसान तरीके से कर पाएंगे। ये आपको अपने लोगों को एडिट करने के काम आ सकता है। इसके लिए हम अपने डाउनलोड फोल्डर में चलते हैं और डाउनलोड फोल्डर में आप देख पाएंगे कि हमारे पास एक पिक्चर है जिसमें पूरा बैकग्राउंड ग्रे है। अगर हम इसे ओपन करेंगे तो आपको ये पिक्चर कुछ दिखेगी जिसमें आपको पूरा बैकग्राउंड ग्रे कलर का मिलेगा। तो अब हम इस पिक्चर के बैकग्राउंड को ट्रांसपेरेंट करना चाहते हैं। इसके लिए हम अपने ब्राउज़र पे जाएंगे और डालेंगे लूना पिक डॉट कॉम और इस वेबसाइट में आप ये काम बड़े आसानी तरीके से कर पाएंगे। ब्राउज़ पे जाके उस फोटो को सेलेक्ट करें और अब आप यहाँ पे साइड में एक बकेट देख पाएंगे जिसको हम पेंट बकेट यहाँ पे देख पा रहे हैं, टूल टिप पे दिखा रहा है, या फिर आप उसके ऊपर माउस ले जाएंगे तो वो आपको दिखाएगा। तो आप उस पेंट बकेट को चूज़ करें और फिर आप यहाँ पे ध्यान दें कि कलर आपको एक ऑप्शन दे रखा है, एक पैटर्न ऑप्शन दे रखा है। अगर आपको कोई कलर यहाँ पे सेट करना है तो आप कलर यहाँ चूज़ कर सकते हैं। अगर आपको पैटर्न सेट करना है तो आप पैटर्न पे जाके ट्रांसपेरेंट चूज़ करें और आप जहाँ पे भी आपको ट्रांसपेरेंसी चाहिए तो आप उस पर क्लिक करें। देखिए आपका जितना भी वो कलर उस तरह का पाएगा, यानी कि पूरा कलर जहाँ जहाँ ग्रे था, देखिए आप वहाँ पे सब जगह वो ट्रांसपेरेंट कर चुका है। अब आप ये देखिए ये वाला पार्ट छूट गया है क्योंकि ये इसके अंदर था, तो अब आप इस पर क्लिक करेंगे तो देखिए अब ये भी ट्रांसपेरेंट हो गया है। तो आप इसको ईजिली ट्रांसपेरेंट कर सकते हैं। अगर आप चाहें तो ये जैसे ये कलर है इस पर मैं अभी क्लिक करूं तो ये भी ट्रांसपेरेंट हो जाएगा। इसको हम अंडू कर लेते हैं और अब आप देख पाएंगे आपकी ट्रांसपेरेंट पिक्चर तैयार है। आप इसे सेव कर सकते हैं। सेव करने पे ये हमारे डाउनलोड्स फोल्डर में चली जाएगी। अब हम इस पिक्चर को डाउनलोड फोल्डर में शो ऑल करके देखेंगे तो आप देख पाएंगे ये फ़ोटो आपको बिल्कुल ट्रांसपेरेंट दिख रही होगी और ये फ़ोटो आपको कहीं ना कहीं ग्रे कलर से मिल रही होगी। तो आप इसमें ट्रांसपेरेंसी का डिफरेंस देख सकते हैं। ऐसे ही आप अपने लोगो, किसी भी वेबसाइट के बैनर को ट्रांसपेरेंट कर सकते हैं बहुत ही आसान तरीके से। इसके लिए ज़रूरी नहीं आपके पास अडोबी फ़ोटोशॉप होना चाहिए। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई हो तो हमारी वीडियो को लाइक करें और साथ ही साथ कमेंट सेक्शन में डालें। अगर आप ऐसी ही आसान तरीके की वीडियो देखना चाहते हैं जिसमें आपकी छोटी सी प्रॉब्लम सॉल्व हो जाए तो आप हमारे कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं कैसी वीडियोस आपको चाहिए और हमारी सब चैनल को भी सब्सक्राइब करें। Thank you.